Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ White Chicken Tikka Gravy की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही आसान रेसिपी है, झटपट से बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होती है। इसे आप नान के साथ, तंदूरी रोटी के साथ खाए, बहुत ही मज़ा आएगा। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो लाइक कर देना। चलिए देखते हैं इसका बनाने का तरीका। इसके लिए मैंने 600 ग्राम बोनलेस चिकन ले लिया है और इसमें मैंने आधा चम्मच नमक डाल दिया है, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे, डेढ़ चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट डालना है और इसमें हम डालेंगे आधा लेमन का जूस। अगर आपके पास एक लेमन है तो आप एक लेमन का जूस डाल दें और, और अगर आप हरी मिर्चें भी इसमें पीस कर डाल सकते हैं ग्रेट करके, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और मैरिनेट करके रख देंगे इसे तकरीबन एक घंटे के लिए। और फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर पैन में दो चम्मच तेल गरम कर लिया है, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे। और उसमें मैंने यहाँ पर हरी मिर्चों को बारीक कट करके डाल दिया है। तो मैंने यहाँ पर चार हरी मिर्चें ली थी, जिसमें से मैंने दो हरी मिर्चें इसमें डाल दी है कटी हुई, और दो का इस्तेमाल हम बाद में करेंगे क्योंकि गोश्त जो है ज़्यादा है और एक बार में फ्राई पैन में नहीं आ सकेगा, इसलिए मैंने इसे दो बार फ्राई करने वाली हूँ। तो मैंने आधी मिर्चों को बचा लिया है। अब इस पैन में जितना आएगा उतने टुकड़े हम इसमें रख लेंगे और इसी तरह से ओपन में हमें इसे पकाना है मीडियम टू लो फ्लेम पर। और जब इसका कलर अच्छा सा चेंज हो जाए तो इसे पलट लेंगे। अगर आप इसे ढक देंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा पकने में, गोश्त का बहुत सारा पानी छूट जाएगा। तो इसे ओपन में ही पका लेना है। और जब इस पर अच्छा सा मार्क्स आ जाए, इस तरह से बन मार्क्स आ जाए, तो बस इसे निकाल लेंगे। और इस तरह से दूसरे जो बचे हुए हैं उसको भी मैंने इसी तरह से फ्राई कर लेना है। बहुत कम तेल में इसे फ्राई करना है। अब यहाँ पर मैंने पैन में तेल को गर्म कर लिया है और इसमें मैं डाल दूँगी तीन बड़ी प्याज को मैंने कट करके डाल दिया है, रफली चॉप करके डालना है। और इसे हमने अच्छे से चलाते रहेंगे। चलाते हुए हमने इसे इसका कलर चेंज करना है। तो यहाँ पर हम वाइट ग्रेवी बना रहे हैं, इसलिए हमने बहुत ज़्यादा कलर नहीं चेंज करना है प्याज का। मैंने यहाँ पर चार मिर्चें कट करके डाल दी है। दस से बारह इसमें हमने काजू डाल देने हैं और फिर इसे हमने अच्छे से सॉफ्ट होने देना है। हाई टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे और इसका हल्का सा कलर चेंज करेंगे, बहुत ज़्यादा इसे हमने फ्राई नहीं करना है। और ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। बस इतना ही हमें करना है। अब इसका गैस का फ्लेम हमने ऑफ़ कर लेना है और इसे ठंडा करके मिक्सर जार में मैंने डाल दिया है। साथ ही इसमें डालेंगे एक कप भरकर दही और इसे हमने ब्लेंड कर लेना है, अच्छे से बारीक पीस लेना है। और ये देखिए अच्छा सा स्मूथ सा इसे मैंने पीस लिया है। अब यहाँ पर तीन चम्मच ऑयल गरम करेंगे हम और उसमें सारा मसाला जो है इसे डाल देना है। जो पीस लिया है हमने वो इसमें डाल देंगे हम। तो इसमें प्याज है और पानी इसका बहुत उड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, पहले अच्छे से इसे चला लेना है और फिर इस पर हम ढक्कन ढक देंगे ऊपर और लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इसे भून लेना है मसाले को। थोड़ी थोड़ी देर से हम इसे चलाते रहेंगे और फिर ढक्कन बंद कर देंगे। इस तरह से हमने अच्छे से मसाले को भून लेना है। और देखिए अभी इसका ऑयल ऊपर आ चुका है, अच्छे से मसाला भून चुका है। अब मैं इसमें मसाले के लिए आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर है, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच ही यहाँ पर गरम मसाला पाउडर डाल देना है। ये होममेड गरम मसाला पाउडर है तो इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आती है ग्रेवी में। अब इसे अच्छे से भून लेना है। अब इसमें मैं ग्रेवी के लिए थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। आप जितनी पतली और गाढ़ी ग्रेवी चाहते हैं उतना उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर दें। मुझे यहाँ पर थोड़ी गाढ़ी में की ग्रेवी चाहिए तो मैंने इसमें आधा गिलास पानी ऐड किया है। और अब इसी में फ्राई किए हुए जो हमने फ्राई करके रखे हैं वो चिकन को हमने इसमें डाल देना है और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अभी हमने चिकन को ग्रेवी के साथ में पाँच से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेना है कि इसमें आपस में यकजान हो जाए और इसका अच्छा सा फ्लेवर इस चिकन में आ जाए। तो ये देखिए दस मिनट के लिए मैंने इसे ढककर पका लिया था और ये देखिए बहुत ही अच्छा इसमें ऊपर से तरी आ गई है और चिकन हमारा रेडी हो गया है। अब ऊपर से हम डाल देंगे कसूरी मेथी और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे गार्निशिंग के लिए। और क्योंकि हम वाइट वाली मलाई ग्रेवी बना रहे हैं तो इसमें हम मलाई डालेंगे। अगर आपके पास घर की मलाई है तो आप उसे पीस कर डाल दें। मैं यहाँ पर इसमें फ़्रेश क्रीम डाल रही हूँ और फ्रेश क्रीम डालने के बाद एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करेंगे, बहुत ही डिलीशियस ग्रेवी बनती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। अगर आप किसी की दावत करें तो इस रेसिपी को बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनती है, सब बहुत तारीफ़ करेंगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करना, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना न्यू अपडेट्स के लिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।